नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम दिसंबर 2021 एग्जाम के बारे में बात करेंगे। तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, ध्यान से देखें। तो वीडियो की शुरुआत करने से पहले इस इंपॉर्टेंट अपडेट को देख लेते हैं और उसके बाद फिर इस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। मैं लेकर आया टॉप एजुकेटर्स के टॉप बैचेस 8 दिसंबर 2021 से जो शुरू हो रहे हैं। Team all star SSC CGL and CHSL 2021-2022 exam 8 दिसंबर 2021 से शुरू हो रहा है। सफलता batch SSC CGL and CHSL 2021 exam 8 दिसंबर 2021 से शुरू हो रहा है। लक्ष्य SSC CPO 2021 exam 8 दिसंबर 2021 से शुरू हो रहा है। सीईटी ब्रह्मास्त्र बैच सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए 8 दिसंबर 2021 से शुरू हो रहा है। Complete batch on general study सभी एसएससी 2021 एग्जाम के लिए भी 8 दिसंबर 2021 से शुरू हो रहा है। अकेडमी के आस्क का डाउट फीचर को अपडेट किया गया है। इसमें अब आप एक साथ तीन क्वेश्चंस को अपलोड कर सकते हैं, तीन डाउट को अपलोड कर सकते हैं और तीनों का आंसर अपनी प्रेफर्ड लैंग्वेज में भी पा सकते हैं। काफी अच्छा है टेस्ट सीरीज एसएससी एस्पिरेंट्स के लिए फ्री में आप देख सकते हैं और प्लस में भी करवाई जा रही है, जिसका शेड्यूल यहाँ पर आपको नजर आ रहा है। इसको नोट कर लेना है आपको। रेज हैंड एक नया फीचर है जिससे आप लाइव क्लास में अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं, बिल्कुल ऑफलाइन क्लासेस के जैसा, उससे भी बेहतर। एसएससी कॉम्बैट होने वाला है, रीजनिंग मैराथन, 30 क्वेश्चन पूछे जाते हैं 40 मिनट के लिए। ये 5 दिसंबर 2021 को होने वाला है 12 बजे। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको क्या करना है, PC2021 code है उसका इस्तेमाल करके एसएससी कॉम्बैट में पार्टिसिपेट करना है। एसएससी एग्जाम का सब्सक्रिप्शन आप ले सकते हैं जिसमें एक्स्ट्रा 10% का डिस्काउंट मिलेगा आपको हमारे कोड PC2021 का इस्तेमाल करके, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। PC2021 code का आपको इस्तेमाल करना है। All set, let's crack. तो जैसा कि आप जानते हैं कि दिसंबर 2021 एग्जाम का शेड्यूल भी रिलीज किया जा चुका है और डेट शीट भी रिलीज की जा चुकी है। फाइनल डेट शीट एक और रिलीज किया जाना बाकी है, लेकिन जैसे कि अभी आप जानते हैं कि केसेस एक बार फिर इंक्रीज हो रहे हैं और खासकर एक नया वेरिएंट जो आया है कोविड का, उसकी वजह से काफ़ी सारी जो रिस्ट्रिक्शंस है जो कि एक बार घट गई थी, हट गई थी हर जगह जगह इलाकों से, स्टेट से, वो दोबारा लग रही हैं। तो उसके बाद काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि चाहते हैं कि उनका एग्ज़ाम ऑनलाइन हो, तो क्या ऐसा पॉसिबल है? क्या एग्ज़ाम ओपन बुक में, ऑनलाइन में या इस तरीके के कोई अलग मेथड से करवाए जा सकते हैं या फिर नहीं? तो दिसंबर 2021 एग्ज़ाम जो इस समय है वो ऑफलाइन मोड में ही होने वाला है। अभी जो दिसंबर एग्ज़ाम की डेट शीट आई है वो भी ऑफलाइन मोड के लिए ही है। और जैसा कि आप जानते हैं कि इस समय एग्ज़ाम सेंटर भी भरे जा रहे हैं आपके एग्ज़ाम फॉर्म में, तो वो भी आपके ऑफलाइन के लिए ही है। यानी कि अभी जो है वो ऑफलाइन एग्ज़ाम का ही ऑप्शन है इस समय, जो दिसंबर 2021 एग्ज़ाम जो कि जनवरी से शुरू होने वाले हैं उनके लिए। आगे अगर इस तरीके से होता है कि कोई परेशानी हो जाती है, यानी कि केसेस एक बार फिर इंक्रीज होने लग जाते हैं और किसी तरीके का लॉकडाउन या कोई रिस्ट्रिक्शंस लगनी एक बार फिर से शुरू हो जाती है, तो उसके केसेस में आपके लिए एग्ज़ाम जो है वो पोस्टपोन किया जा सकता है। लेकिन एग्ज़ाम जो होंगे वो ऑफलाइन ही होंगे, क्योंकि ऑनलाइन एग्ज़ाम तब कंडक्ट करवाया जा सकता है जब कम संख्या में स्टूडेंट हो, मान लीजिए कि आ, किसी स्कूल के एग्ज़ाम ऑनलाइन करवा दिए, प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होते हैं वो आपके ऑनलाइन करवा दिए जाते हैं, लेकिन जब छः लाख सात लाख स्टूडेंट एक साथ एग्ज़ाम देते हैं तो उसको ऑनलाइन करवाना पॉसिबल नहीं हो पाता। इग्नू के पास ना तो वो अभी फैसिलिटी है। काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके घर में इस तरीके की फैसिलिटी नहीं है कि वो इस तरीके से ऑनलाइन एग्ज़ाम दे, ना उनको इस तरीके की ऑनलाइन एग्ज़ाम देने का जो मेथड है उसके लिए वो अभी इस तरीके से प्रिपेयर है। तो एग्ज़ाम जो है अभी ऑफलाइन मोड में ही होंगे, अगर होंगे तो। अगर कोविड सिचुएशन नॉर्मल रहती है तो आपके 22 जनवरी से जो एग्ज़ाम कहा गया है तो उसी तरीके से होंगे जो कि आपका शेड्यूल दिया गया है। फाइनल डेट शीट अभी आना बाकी है, लेकिन जो आपका शेड्यूल दिया गया है उसी तरीके से आपके एग्ज़ाम कंडक्ट करवाए जाएंगे। लास्ट डेट जो एग्ज़ाम फॉर्म भरने की है वो 15 दिसंबर है। उसके बाद आप जानते हैं कि लेट फीस भी आपकी लगेगी, इकतीस दिसंबर तक आप एग्ज़ाम फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन उसके बाद लेट फीस आपके लिए लगेगी अगर 15 दिसंबर तक आपने एग्ज़ाम फॉर्म नहीं भरा तो। तो एग्ज़ाम जो है वो आपके ऑफलाइन कंडक्ट करवाए जाएंगे। अगर एग्ज़ाम ऑफलाइन कंडक्ट करवाने की सिचुएशन देश भर में नहीं रहती, इग्नू का जो एग्ज़ाम होते हैं पूरे देश में एक साथ करवाए जाते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि स्टेट यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम नहीं है, इग्नू पूरे नेशनल लेवल पर है, तो सभी राज्यों में एक साथ इग्नू के एग्ज़ाम कंडक्ट करवाए जाते हैं और एग्ज़ाम का जो क्वेश्चन पेपर होता है वो भी पूरे राज्य में, सभी देश, सभी जो अलग-अलग राज्य हैं उनमें एक ही रहता है। तो अगर ऐसे तरीके की कंडीशन होती है कि किसी स्टेट में लॉकडाउन लग जाता है या कुछ स्टेट ऐसे होते हैं जहाँ पर एग्ज़ाम नहीं करवाया जा सकता, तो एग्ज़ाम हो सकता है कि कुछ दिनों के लिए पोस्टपोन कर दिए जाए और फिर जो भी आगे सिचुएशन होगी इग्नू उसके बारे में आपके लिए नया नोटिस जारी करेगा। लेकिन इस समय एग्ज़ाम जो है वो ऑफलाइन मोड में ही होंगे और आपको जो पेन पेपर मोड होता है उसी में एग्ज़ाम देने होंगे। कुछ को, कुछ सब्जेक्ट ऐसे हैं ज़रूर जिनका एमसीक्यू बेस्ड एग्ज़ाम इग्नू अब कंडक्ट करवाना शुरू कर दिया, जैसे एफएसटी है, B S H F one zero one है, लेकिन उनके बारे में अगर आप डेट शीट को देखें तो शुरुआत में डेट शीट के पहली तीन चार लाइनों में ही आपको, तीन चार पॉइंट्स में ही आपको नज़र आ जाएगा कि कौन-कौन से एग्ज़ाम ऐसे हैं जो कि एमसीक्यू बेस्ड करवाए जाएंगे। बाकी सबका जो एग्ज़ाम होता है वो पेन पेपर बेस्ड सब्जेक्टिव होता है। क्या पैटर्न रहेगा उसके लिए आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को देख सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर।